हेलो फ्रेंड्स, आज हम शुरू करने वाले हैं unboxing Dolce & Gabbana के light blue eau intense perfume की, जो कि ईडीपी कंसंट्रेशन में अवेलेबल होता है 100 ml में। नीचे से आप देख सकते हैं इसका बैच कोड, जो कि इतनी इजीली आपको दिखेगा नहीं। सेलोफेन उतारने के बाद हम आपको एक बार दिखाएंगे। बॉक्स नॉर्मल क्वालिटी का बॉक्स है, छोटा सा बॉक्स है और ऊपर आप देख सकते हैं D&G का लोगो यहाँ पर। और अब जल्दी से अनबॉक्स करके देख लेते हैं कि इसकी जूस क्वालिटी कैसी है, बॉटल प्रेजेंटेशन कैसी है और ये किस वेदर के लिए अप्रोप्रिएट है। दोस्तों, सेलोफेन हटाने के बाद ही इसका जो बॉक्स है वो वेलवेटी टेक्सचर बॉक्स है। नीचे से अब आप इसका बैच कोड भी शायद देख पाएंगे। बहुत ही मतलब बारीक लिखा हुआ है, देख पाना बहुत मुश्किल है, बट मैं पढ़ पा रहा हूँ सिक्स वन are nine. अब वो सब छोड़ते हैं, अब जल्दी से इसकी बॉटल को बाहर निकालते हैं, देखते हैं कि वो बॉटल कैसी है। दोस्तों, ये बॉटल हमने बाहर निकाल ली है, बहुत प्रीमियम बॉटल लग रही है। और ये देखिए मेरा ग्लव्स भी फट गया है, कोई बात नहीं, अब मैं इसका पूरा ही हटा देता हूँ। तो दोस्तों, ये बॉटल आप देख सकते हैं बहुत अच्छी लग रही है, फ्रॉस्टेड ग्लास की ये बॉटल है। और नीचे आप देख सकते हैं इसका बैच कोड यहाँ पर है two zero six one R nine, जो कि हमें बॉक्स पर अच्छे से नहीं दिख पा रहा था। और आप इसकी कैप देखेंगे, ये प्लास्टिक की कैप है, लाइट वेट कैप है और नॉर्मल सी बॉटल लग रही है, बट जो इसका डिज़ाइन है वो अच्छा लग रहा है मुझे देखने में, फ्रॉस्टेड ग्लास है। इसकी स्प्रेयर क्वालिटी चेक कर लेते हैं कैसी है इसकी स्प्रेयर क्वालिटी, साथ ही साथ इसकी जूस क्वालिटी भी हम थोड़ा सा बताएंगे कि कैसी है। दोस्तों, स्प्रेयर क्वालिटी इसकी ठीक ठाक है। मैं आपको बता दूं, इसकी मिस्ट बहुत छोटी छोटी निकलती है, जिसमें कि जो इसकी जूस क्वांटिटी है वो बहुत कम निकलती है। लेकिन दोस्तों, ये इतनी अच्छी फ्रेगरेंस है ना, जैसी मैंने स्प्रे किए हैं दो तीन, मैं इसकी फ्रेगरेंस को फील कर पा रहा हूँ। इसमें citrusy मरी नोट्स मतलब भर भर के आ रही है, बहुत ही अच्छी लग रही है फ्रेगरेंस, बहुत ज़्यादा फ्रेश है। और मैं आपको दोस्तों बता दूं, ये फ्रेगरेंस को मैंने पर्सनली ट्राई किया है, काफ़ी सालों से मैं ट्राई कर रहा हूँ। इवन अगर मुझे किसी को सजेस्ट करना हो कि लॉन्ग लास्टिंग fresh Saint, तो सबसे पहले मैं उसको सजेस्ट करूंगा ये Dolce & Gabbana का Light Blue Intense। ये काफ़ी ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग परफ्यूम है। हालांकि जो फ्रेश परफ्यूम होते हैं वो इतना ज़्यादा लास्ट नहीं करते, लेकिन ये बहुत ज़्यादा लास्ट करता है। इसमें मरी नोट्स के साथ थोड़ी सी grapefruit की नोट्स और ऑरेंज की नोट्स भी आप फील कर पाएंगे। साथ ही साथ थोड़ा सा साल्टीनेस भी इसके अंदर है, साल्ट की नोट भी। तो थोड़ा सा फ्रेश स्पाइसी ये सेंट है जो कि काफ़ी ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग है। और दोस्तों, मुझे बताने की ज़रूरत नहीं ये किस वेदर के लिए अप्रोप्रिएट है। इसका जो अप्रोप्रिएट वेदर रहेगा वो रहेगा समर का। तो ये एक समर बीस्ट मोड परफ्यूम है जिसको आपको ज़रूर ट्राई करना चाहिए। इसका Decant भी हमारे पास अवेलेबल है और रिटेल पैक भी आप हमारे से परचेज कर सकते हैं। और अगर आपको ये फ्रेगरेंस अच्छी लगती है Decant ट्राई करने के बाद, तो आप इसका रिटेल पैक भी हमसे परचेज कर सकते हैं, वो भी हमारी वेबसाइट पर लिस्टेड है। तो दोस्तों, ये थी आज की unboxing video Dolce & Gabbana Light Blue Eau Intense perfume की। मिलते हैं आपसे जल्दी नेक्स्ट वीडियो में।